नमस्कार दोस्तों, डिश्टर मर्गेटिंग चैनल पर आपका स्वागत है आज इस वीडियो मैं आपसे बात करूँगा Gmail आड के बारे में तो पहले PPT में आपको दिखाऊंगा किस तरह आप Gmail आड को create कर सकते हैं कहाँ पर Gmail आड शो होती है और उसके बाद Google आड में जाके हम एक Gmail campaign create करेंगे दोस्तों जो Gmail आड होती है वो आपको जो आपका Gmail पर जैसे अकाउंट पर आप लॉगिन करते है तो Social और Promotion टैब होता है उसमें आपको शो करती है तो यहाँ पर example लिए आप देख सकते हैं जैसे आप यहाँ पर Social पर क्लिक किया तो उपर से आप देख सकते हैं यहाँ पर दो आड शो हो रही है और आपको पता चलें कि यह इमेल नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं AD और AD लिखा होता है इसी तरह जब आप Permotion पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर भी एक याँ दो आपको AD देख सकते हैं तो यहाँ पर maximum दो ही AD देख सकते हैं आपको तो कभी हो सकता कि आपको एक AD दिखे कभी एक ना दिखे वो depend करता है कि उस वक्त कितने Advertiser बिट कर रहे हैं दोस्तों इनमें से कुछ AD होती है वो expandable होती है तो आप जैसे उनके उपर क्लिक करते हैं तो वो एक email की तरह open हो जाती है जो expanded AD होती हैं उनके अंदर आप images, video और form को use कर सकते हैं ताकि जैसे वो expand हो तो user जो आपकी images देख सके हैं वीडियो को देख सके हैं जो आपने form दिया उसको फिल कर सके हैं Gmail AD जो है वो dynamic marketing को support करता है अगर आप hotel और rental की business में हैं तो जो Gmail AD होती हैं पहले वो collapsed form में होती हैं जैसे यूजर में पर क्लिक करता है या तो आपके landing page पर यूजर जा सकता है Google Ad आपको चार्ज करता है जैसे यूजर आपकी collapsed ad form पर क्लिक करता है और आपकी ad expand हो जाती है लेकिन अगर आपकी जो ad expand होती है उसके अंदर 10 different images हैं वीडियो है जब user उन पर क्लिक करता है तो Google आपको उसके लिए चार्ज नहीं करता है आप Gmail ad campaign बनाते है तो आपको यहां से blue icon plus button पर क्लिक करना है आपको यहां से new campaign पर क्लिक करना है सबसे पहले आपको अपना marketing goal select करना है जो Gmail campaign बनते हैं वो under display network बनते हैं तो यहां से आपको display को select करना है यहां पर आप देख सकते हैं जो थर्ड ओप्शन है वो Gmail campaign है तो आपको यहां से Gmail campaign को select करना है अपने business जो URL उसको यहां mention करना है continue पर click करना है तो यहां से आप देख सकते हैं जो type है वो Gmail है goal आपका leads है तो सबसे पहले आपको अपनी campaign को एक name देना है उसके बाद यहां से आप location को select कर सकते है आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर India selected है अगर आप कोई particular state यह city को select करना चाहते हैं तो यहां से आप enter another location पर click करना है यहां से आप अपनी location को enter कर सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने Delhi को add कर लिया है अगर आप और भी advanced targeting करना चाहते हैं, तो यहां से आप advanced search पे click कर सकते हैं, उसके बाद आप radius base पे या pinpoint base पे जाके भी targeting कर सकते हैं, मैं आपको दोस्तों suggest करता हूँ कि यहां से आप जो target हैं, उसमें second option को select कीजिए, इसमें क्या होता है कि जो लोग भी आपकी targeted location में हैं, जैसे अगर आप target कर रहें Delhi को, जिनका भी physical location Delhi के अंदर होगा, उनी को आपकी add दिखेगी, अगर आप यहां पे first option को select करते हैं, तो उसमें क्या होगा, आपकी add दिखेगी, जो लोग आपकी targeted location में physically हैं, और जो आपकी targeted location में interest रखते हैं, तो जो लोग दिल्ली में interest रखते हैं, जो भी आपके users हैं, जो भी language बोलते हैं, तो यहां से आप उसको select कर सकते हैं, उसके बाद आपके पास यहां पे bidding strategy चूज करना है, अगर आपने conversion create कर लिया है, जैसे हमने जो गोल बनाया है, इस campaign को, वो lead है, जो भी user हमारी website पर जाके lead form fill करता है, तो हमारी लिग conversion होगा, तो इसलिए यहां पे हम focus conversion पे करेंगे, click पे नहीं, और bidding strategy हम यहां से जाके change करेंगे, तो अभी जैसे यहां पे आप देख सकते हैं, जो हमारी पस option है, वो maximize conversion है, target CPA है, target ROAS है, इन सब bidding strategies जो automatic हैं, हम second phase में जाके use करेंगे, सबसे पहले हम यहां से manual CPC यूज करेंगे, ताकि हमारी जो campaign है, उसके बास data है, क्योंकि जो भी automatic bid strategy होती है, वो आपकी जो search campaign है, या आपकी Gmail campaign है, आपकी display network कोई भी campaign है, तो उसका जो existing data होता है, उसी के base pay ही एपनी strategy बना के आपको performance देती है, तो सबसे पहले मैं आपको suggest करता हूँ, यहां से manual CPC को select किजी, और आपको लेक help increase conversion with enhanced CPC, आपको इसको tick जरूर करना है, इसी के बाद क्या होगा, जो आपकी manual CPC है, जो campaign है, इसका जो focus है, वो रहेगा कि आपको maximum conversion मिले, आपको यहां से अपना daily budget को select करना है, जैसे आप more setting पर click करते हैं, आप दे सकते हैं, यहां पर add rotation का आपको option मिलता है, तो इसमें मैं already मैं दूसरी campaign में इनको discuss कर चुका हूँ, लेकिन यहां पर जो एक option है, dynamic add का, दोस्तो, dynamic remarketing add आप कर सकते हैं, अगर आप hotel ये rental के business में, तो आपको यहां से आपकी जो भी data feed है, उसको select करना है, यहां से आप अपना business type select कर सकते हैं, उसके बाद का जब आपकी campaign ready हो जाए हैं, उसके बाद यहां से आपके पास conversion का option होता है, हो सकता है आपके account में 10 different conversions हैं, जो आप यह Gmail campaign मना रहे हैं, आप सर्व उसमें 1 या 2 conversion को target करना चाहते हैं, तो यहां से आपको second option target करना है, और यहां से आपको select conversion action पे click करना है, जो भी आपके यहां पे total convergence होगी, उनको आप यहां देख सकते हैं, तो यहां से आप choose कर सकते हैं different conversion को, अगर आप चाहते हैं यह जो आपकी particular Gmail campaign है, वो lead पे ही target करें, तो यहां से आप lead को select कर सकते हैं, और यहां पे आप देख सकते हैं कि आपका lead from website हो select होगी, आप नहीं चाहते हैं कि आपका call from add है, उस पे focus करें, लेक lead जो है, वो as a set conversion है, तो यहां से मैं set को select कर सकता हूँ, और save करना है, तो उसके बाद होगा क्या, जो मेरी particular Gmail campaign होगी, यह सिरफ इनी दो conversion को achieve करने के लिए अपना best performance देगी, अब आपको add group को create करना है, तो यहां से आपको अपने add group को एक name देना है, अब आपके पास option है, कि अपनी Gmail ad के लिए, तो यहां पर आपका पहला option है, वो keywords है, तो जो भी आपके keyword है, phrase है, उनसे आप चाते हैं, जो लोग उनमें interest रखते हैं, उनको आपकी add देखे, तो आप keyword पे भी as a targeting use कर सकते हैं, अपनी Gmail ad के लिए, बट मैं आपको suggest नहीं करता है, कि आपको keyword audience or demographic, जित ad group बनाईए, audience ad demographic को आप एकी add group में use कर सकते हैं, इसी तरह keywords और demographic को भी आप एकी add group में use कर सकते हैं, तो keyword है select करने के लिए, आपको यहां पे आपने जो भी website का URL डाला है, तो यहां पे आपको Google ad कुछ suggestion शो कर रहा है, आप यहां से directly keyword add कर सकते हैं, मैं यहां पे एक demo campaign बना इसी लिए मैं जो भी इतनी भी targeting है, उन्हें को मैं एक ही add group में यहां पे add कर रहा हूँ, आपको यहां से इसको done पे click करना है, तो यहां पे आप देख सकते हैं, कि जो आपने keyword mention किया है, वो आपके targeted keyword में add हो गया है, second option यहां पे audience का है, इसमें सबसे पहले यहां पे आप द अगर आपके पास detailed demographic होते हैं, आप उनके base पे यहां पे targeting कर सकते हैं, like parental status, marital status, education, second आपके पास affinity and custom affinity audience होते हैं, यह काफी broad audience होते हैं, इनको आप target कर सकते हैं, अगर आप एक अच्छा budget spend कर रहे हैं, जो third option है, अगर आपके पास एक limited budget है, तो यह अच्छा option है कि आप in market audience को target करें, इन market audience होते हैं, जो लोग market में अभी actively search कर रहे हैं product or service को जो आप sell करते हैं, life event के base पे आप target कर सकते हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं, जो लोग business create कर रहे हैं, या college graduate है, home renovation कर रहे हैं, उन लोगों को आप target कर सकते हैं, इन market में भी different आपके पास, यहां पे आपको option म audience create करते हैं, आप उसको यहां पे target कर सकते हैं, तो यहां पे आप देख सकते हैं, जिससे अगर आप एक नया custom intent audience create करना चाहते हैं, तो आप यहां से आपको अपनी audience को name देना है, so google add यहां पे आपको suggest करता है कि आपको as a customer सोच के यहां पे at least 50 search term add करने हैं, ताकि एक relevant audience create हो जो इसमें सबसे last option है, वो remarketing and similar audience का है, जो आपने remarketing tackle लगा कि different audience create की है, like all converter, all visitor, उनको आप target कर सकते हैं, आप combined list को जो आडवर्ड optimized list है, उनको target कर सकते हैं, और जो भी आपकी audience के similar audience है, आप उनको target कर सकते हैं, आप जब जैसे जैसे यहां पे audience target करेंगे, तो यहां पे आपके पास available impression है, यहां से आपको उसका idea मिलता है, दोस्तों देखते हैं, जैसे मैं यहां पे similar to all user पे click करता हूँ, आप देखेंगे जो 1 के है, यह 0 हो जाएगा, बैने आपको इसलिए मना किया था कि 8 की ad group में क्यूं आपको keyword और audience को target नहीं करना चाहिए, उसका मतलब यह होता है कि वो particular audience जिसको आप target कर रहे हैं, और वो keywords में भी interest रखती है, तभी आपका ad उनको show होगा, इसी वज़े से मैं आपको suggest करता हूँ कि आप ad group different बनाए keyword के लिए और audience के लिए, otherwise आपकी targeting बहुत चादा narrow हो जाएगी, हो सकता है कि आपकी ad पे आपको एक भी impression ना मिले, इसलिए मैं यहाँ पे इसको continue करता हूँ, third आपके पास यहाँ से demographic का option है, आप चाहते हैं कि आप सिर्फ male को ही अपना ad दिखाए तो यहाँ से आप female को uncheck कर सकते हैं, आप different age group में भी as a filter, आप यहाँ से नहीं चाहते 65 plus को आप आप दिखाए तो यहाँ से uncheck कर सकते हैं, इसी आपके बाद आपको option मिलता है, वो automatic targeting का मिलता है, तो जिसने आपके पास तीन option होते हैं, जो पहला होता है, वो no automated targeting होता है, जो भी आपने audience create की है, आप सर्फ उसी को ad दिखाना चाहते हैं, तो आप बहुत narrow and specific जाएंगे, लिकिन जो second option होता है, वो होता है conservative automation, तो इसमें Google ad try करता है, जिस तरह की targeting आपने की है, उसी तरह की जो बाकी audience है, उनको आपका ad दिखाए, similar जो आपका cost per customer है, जो इसमें third option है, वो aggressive automation, इसमें Google ad try करता है, जितने maximum customer को आपका ad दिखाए, बट जो आपका cost per customer है, वो high जा सकता है, इसके बाद आपके पास यहां पे, because हमने manual bidding strategy जो चूस किया है, तो यहां से जो भी आपका max CPC है, उसको आप चूस कर सकते हैं, तो display campaign की जो bid होती है, वो कम होती है, search campaign से, तो यहां पे आप 50 पैसे से start कर सकते हैं, और देख सकते हैं, कितने आपको impression मिल रहे हैं, अगर आपकी impression कम होती है, इसको आप 75 पैसे कर सकते हैं, 1 रुपी करते हैं, because amount vary करता है industry to industry, उसके बाद यहां से आपको अपनी ad create करनी है, तो आपको new ad पे click करना है, यहां से आपको gmail ad पे click करना है, जो सबसे पहला option होता है, वो business name होता है, आपको अपने business का नाम यहां पर देना है, फिर आपको headline देनी होती है, जिसमें आपके 25 characters होते हैं, आप एक description mention कर सकते हैं, जिसके में आपके पास 90 characters के limit है, यहां पर business name, headline और description मैंने mention कर दिया है, उसके पाद आपको final URL होता है, आप उसको यहां mention कर सकते है, अब आपको अपनी ad के लिए यहां से add asset को choose करना है, तो सबसे पहले आपके पास option होता है, images का, जो भी आपकी website का domain है, उसको scan करके जो images हैं, उनको आप use कर सकते हैं, आप upload कर सकते हैं अपने machine से, आप stock images को use कर सकते हैं, यह तो यहां से आप कोई, जो भी keyword है, phrase है, यह URL है, आपके business है, उसको mention कर सकते हैं, जो भी उससे related stock images हैं, उनको आप use कर सकते हैं, डिसेंटली यूज होता है जो भी मैंने डिसेंटली यूज की हैं images वो मुझे यहाँ पर show हो जाएंगे अब मैं यहाँ से अपनी add के लिए marketing और header image select करूँगा तो मेरे पास यहाँ पर दो option होते हैं अगर मैं यहाँ पर पहले marketing image को select करता हूँ तो मैं उसको landscape में select कर सकता हूँ या मैं उसको square में use कर सकता हूँ continue उसके बाद मुझे अपनी add के लिए यहाँ से header image को select करना है यहाँ से मैं अपनी add के लिए logo को select कर सकता हूँ जो logo को size है वो 144 x 144 आपको रखना है और यहाँ से आपको save करना है उसके बाद आपको यहां से वीडियो पे क्लिक करना है तो आप यहां से डिरेक्टली जो वीडियो है अपनी यूट्यूब चैनल से पूल कर सकते हैं जो भी रिसेंटली अगर आपने कोई वीडियो यूज की है तो यहीं से आप उसको select कर सकते हैं और आपको save पर click करना है तो यहां से आप देख सकते हैं कि मैंने marketing और header image और logo को select कर लिया है यहां से मैंने जो मेरी वीडियो है ad के लिए उसको select कर लिया है उसके बाद जो मुझे next option मिलता है वो catalog images का मिलता है catalog images से साथ मेरे जितने भी different products हैं या services हैं उनको मैं अपनी आड में show कर सकता हूं तो मुझे यहां से add catalog images पर click करना है तो यहां पर भी मेरे पास same option है कि मैं website scan करके upload करके जो images हैं उनको upload कर सकता हूं नहीं तो मैं recently जो मेरी used images उनको use कर सकता हूं तो यहां पर मैं upload पर click करता हूं और मैं यहां से आपको दिखाता हूं कि laptop से किस तरह है आप image को upload कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर जो image है मैंने इसको select कर लिए उसके बाद आपको use image पर click करना है उसके बाद आपने image को crop कर सकते हैं कि आपको कंटीनु पर क्लिक करना है तो यहां से आप रिसेंटली यूज इमेज़ इसको भी सेलेट कर सकते हैं आपको यूज इमेज पर क्लिक करना है यह सेलेक्ट हो गई है यहां से आपको यूज इमेज पर क्लिक करना है आपको यहां से option होता है कि जो चार images हैं इनके लिए मैं एक ही call to action select करना चाहता हूं और एक ही URL को select करना चाहता हूं या मेरी different images हैं उनके लिए different call to action और different landing page URL को select करना चाहता हूं अगर यह different है तो यहां से आप provide multiple URLs and call to action को select करना है उसके पास जितनी भी आपकी images होंगी, उनके लिए आप different call to action select कर सकते हैं, और आप एक different जो URL है उसको select कर सकते हैं, URL को copy करने के लिए आपको अपनी website पर जाना है, आपको URL को copy करना है, उसके बाद आपको यहां से next पर click करना है, तो जो आपकी next image है, वो automatic यहां पर आ गई है, तो यहां से आपको call to action पर click करना है, और जो भी आपको call to action है, वो यहां पर mention करना है, आपको call to action देना है, final URL देना है, और यहां पर next पर click कर देना है, इसी तरह आप अपनी next image पर call to action और final URL दे सकते हैं, next पर click करना है, और बाद में आपको यहां पर done प तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो Gmail आपने create की हैं वो किस तरह दिखेंगी तो सबसे परले यहां पर फोन पर आपकी आड किस तरह शो होगी तो यह जो फोन है वो collapse आड है जैसे इस पर कोई click करता है तो इस तरह आपकी add expand हो जाएगी आप इसको computer में देख सकते है तो सबसे उपर यहां पर आपका header image है फिर आपने झो यहां पर marketing image दी है वो यहां पर show हो लिए तो आप दिख सकते हैं यह मैंने square में select की है और जो header image है मैंने landscape में की है उसके बाद आपकी headline शो होती है और आपने जो यहां पर description दिया है आपका call to action यहां से आपके पास more option है आपको इसके उपर click करना है उसके बाद आपके पास custom teaser का option होता है custom teaser का मतलब होता है जब आपकी जो add है वो collapsed home में है तो वहाँ पे आप customer को इस तरह का teaser दें वो आपकी add पे click करें तो यहाँ पे आपके पास एक subject line का space है जहाँ पे आप 25 character तक एक subject line दे सकते हैं और आप teaser description दे सकते हैं तो इसमें भी आपको 90 characters की limit मिलती है यहाँ पर मैंने custom teaser headline और teaser description को mention कर दिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब यह add collapsed home में होगी तो किस तरह यहाँ पर आपकी headline और जो आपका description है वो mention होगा तो आपको description और जो आपकी headline है उसको कुछ इस तरह लिखना कि maximum grab करें attention आपके लिए और user पर click करें तो यहाँ पर दे सकते हैं like 10% discount, free shipping इस तरह करके आप यहाँ पर एक अच्छा call to action दे सकते हैं अपने description में भी आपको फिर से more option पर click करना है और यहाँ से आपको call to action पर click करना है आपको यहाँ पर option मिलता है 15 characters तक एक अच्छा call to action लिखने के लिए आप यहाँ पे अपना call to action दे सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ से more option पर click करना है और third जो option है यहाँ पे वो color option का है आपको सेलेट करना है आप यहाँ पे दे सकते हैं ascent color तो यहाँ से आपको अपने color का code डालना है अगर आपको नहीं पता है कि जिसा है अगर मैं यहां पर gold yellow डालना चाहता हूं, मुझे नहीं पता मुझे code क्या डालना है, तो आपको Google पर जाना है, तो आप search bar में select कर सकते हैं, gold estimate color code, तो यहां से आपको code मिल जाता है, तो आपको यहां से code को copy करना है, और यहां पर अपनी add में paste करना है, एंटर करना है, तो आप देख सकते हैं, यहां पर जो color है, वो yellow gold select हो गया है, और जितने भी मेरी यहां button थे add में, जो पहले blue थे, अब यहां पर gold हो गया है, जो भी आपके business की color theme है, तो आप यहां से अपनी add को use कर सकते हैं, उसके बाद आपको यहां पर create campaign पर click करना है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, congratulations your campaign is ready, तो यहां पर आपके पास एक summary होती है, कौन सी date को अपने अपनी campaign को create किया है, आपकी campaign को goal किया है, आपका परड़े का budget किया है, कौन सी location को आप target कर रहे हैं, आपकी campaign को type क्या bidding strategy, आपके यूज कर रहे हैं, कौन सी language है, आपको यहां से continue to campaign पर click करना है, आप यहां पर देख सकते हैं, जो lead campaign हमने gmail आड़े के भी बनाई है, भू यहां पर create हो गई है, आपको इसके उपर click करना है, आपकी आड़ को कोई forward करते हैं, तो यहां पर आप उसका जो forward, जितने भी लोग forward करेंगे, उनका number यहां पर आएगा, अगर आप नहीं देख पा रहे हैं, इन दोनों matrix को, तो आपको यहां पर column पर click करना है, modify column पर click करना है, उसके बाद यहां से आपको दोनों जो matrix है, उनको check करना है और apply पर click करना है, तो उसके बाद जो भी आपका dashboard है, उसमें आप दोनों matrix को देख पाएंगे, अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह आप किसी भी Gmail ad को save कर सकते हैं, मैंने अपने Gmail campaign में login कर लिया है, जैसे मैंने यहाँ पर social पर click किया है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे एक Gmail ad show हो रहा है, तो अभी यह जो add है, यह collabed form में है, जैसे मैं इस add पर click करता हूँ, तो यह आप देख सकते हैं, यह expand हो गया है, और यहाँ पर मुझे एक video का option मिलता है, तो यहाँ से मैं video को play कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं claim your spot पर click करता हूँ, तो यह हो सकता कि जो इस particular website का landing page है, मैं उस पर land कर जाऊँगा, और यही से मुझे option मिलता, save to inbox, अगर मैं यहाँ पर click करता हूँ, तो यह जो particular ad है, यह मेरे inbox में save हो जाएगी, तो यहाँ से मैं इसको inbox में save करने के click करता हूँ, इसी तरह अगर मैं promotion पर click करता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, go daddy, tik tok ads, यह एक तरह की remarketing campaigns है, विकोज मैं इन website पर मैंने visit किया था, तो अगर मैं यहाँ पर tik tok ad पर click करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह expand हो गया, तो यहाँ पर मुझे save to inbox करने का option मिल रहा है, सेम ही इसी तरह अगर मैं go daddy की ad पर click करता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर expand हो गया, वो एक unread ad form में यहाँ पर मुझे as a email आ गया है, जैसे मैं इस पर click करता हूँ, जिस ad पर मैंने click किया था exactly most ad को यहाँ पर देख सकता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास option है कि मैं इस जो ad है, जो as a email मेरे पास आ गया है, मैं forward कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं image ad core यहाँ आपका कोई different format है, आपने html में अपनी ad create की है, तो उसको भी आप Gmail ad में upload कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको अपनी campaign को select करना है, और आपको left side से add an extension पर click करना है, यहाँ से आपको plus icon पर click करना है, तो आपके पास यहाँ से option होता है upload Gmail ads, तो आपको इसके उपर click करना है, आपको अपने ad group को select करना है, पहला option आपके पास है image ad, तो इसमें आपको जैसे आपने एक normal ad create की थी, आपको business name, ad line, description, display URL, final URL आपको यहाँ mention करना है, तो आप यहाँ पर अपने tracking template को use कर सकते हैं, तो standard में भी आपके पास option होता है, और image ad में भी आपके पास option है, उसके बाद यहाँ से आपको अपने जो भी company का logo है, उसको यहाँ से add करना है, उसके बाद यहाँ पर आप choose a file to upload पे click करना है, और अपनी add को select कर लेना है, इसमें जो आपके पास dimension होती है, वो 300 x 650 pixel की होती है, और यहाँ से आप logo को select कर सकते हैं, आपको logo को select करके save करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने business name, headline, description, display and final rule को mention करती है, और आपको save पर click करना है, गूगल कुछ टाम देता है इसको review करने में, बट यह एक परिके से आपने एक को successfully submit कर दिया है, अब आपको मैं बता हूँ किस तरह आप HTML ad को upload कर सकते हैं, तो आपने प्लस icon पे click करना है, आपको upload email ad को select करना है, अपने add group को select करना है, तो आपके पास यहाँ पर पहला option था image ad, second option जो आपके पास वो HTML ad है, तो दोस्तों एक पास समझने की है कि जो HTML ad है, वो advanced advertiser के लिए है, इसमें क्या होता है कि आपका जो expanded page है, उसको आप design कर सकते हैं, कि आप अगर दो या तीन different column की form में अपनी images दिखाना चाहते हैं, HTML ad को submit करने के लिए आपको चार चीजों का धिहान रखना है, सबसे पहले images, मैंने example के लिए यहाँ पे 6 images को, एक image को select किया है, तो इस तरह आपको यहाँ पे अपने image को upload करना है, लेकिन जो उसका size है, वो 150 kb से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और जो उसके dimension है, वो 650 into 650 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, आपको अपने logo को add करना है, जिसके dimension 144 into 144 होनी है, आप उन्हें जो file का नाम है वो logo रखना है, इसके बाद आपको यहाँ पे एक teaser को upload करना है, जो file का type है, वो सिरफ txt होना चाहिए, आप देख सकते हैं, आपको इसी format में अपने detail को upload करना है, Advertiser, Spanion and Suites, Subject, Description, Display URL, Landing Page, इसे होगा कि जो आपकी Gmail add में left side में जितनी detail है, वो automatic इस detail से fill हो जाएंगी, जो इसमें last है, वो index है, आपको एक index HTML file create करनी होती है, कि आपकी जो add है, वो किस तरह दिखिएगी, उसके बाद जब अपने index.html file को open करता हूँ, तो इस तरह आप देख सकते हैं, जब यह file open होगी, तो कुछ इस तरह की देखिएगी, जो भी आपने call to action दिया है, और जो images हैं, वो इस तरह शोऊंगी, तो यहाँ पर मैंने एक image को select किया है, तो इस तरह आप यहाँ पर अपनी different images को select कर सकते हैं, उसके बाद आपको एक index जो चारूं फाइल को zip folder में convert करना है, उसके बाद आपको अपनी जो zip folder है, उसको यहाँ से upload करना है, जीज़ आप्स, open, तो hopefully दोस्तों जो मैंने अभी यह zip folder create किया है, यह upload हो जाना चाहिए, तो आप देख सकते हैं, जो zip folder भी बनाया है, वो successfully upload हो गया है, तो जो भी यहाँ पर detail है, वो सब teaser से upload हो की आ गई है, तो आपको यहाँ से जो यह आपका URL है tracking template में आ गए, इसको आपको यहाँ से select करके इसको final URL में mention करना है, tracking template अगर आप use करना चाहते हैं, तो आप create करकी use कर सकते हैं, आपका जो add है, वो collect form में कुछ इस तरह कर शो होगा और जो अब कोई भी users पर click करता है, जब वो expand होगा तो कुछ इस तरह कर शो होगा, तो उसके बाद आपको यहाँ से save करना है, मैंने आपको देखा है किस तरह आप different जो gmail ads हैं, उनको create कर सकते हैं, तो यहाँ पर add type है, जो सबसे पहला add, जो gmail ad है, जिसमें आपके पास template होती है, जो gmail के create करता है, उनको आप use कर सकते हैं, second होता है gmail upload ad, जिसमें आप एक image को upload कर सकते हैं, जो तीसर option होता है, यह advance advertiser के लिए होता है, जहाँ पर आप html ad को upload कर सकते हैं, आप अगर अपने कोई existing जो आपका ad group पर उसमें कुछ changes करना चाहते हैं, तो यहाँ से आपके पास left side में जो आपने campaign create करते हुए आपके पास option थे, लाइक keyword targeting, audience, demographic, वो आपको मिलते हैं, आप bidding strategy को change करना चाहते हैं, तो यहां से आप setting पर click कर सकते हैं, उसके बाद आप अगर अपना budget change करना चाहते हैं, बिडिं strategy को change करना चाहते हैं, तो आपके पास option होते हैं, आप उनको यहां से change कर सकते हैं, आपके पास language location, goal, इन सब को आप यहां से change कर सकते हैं, आपके पास अगर आप अपनी ad को schedule करना चाहते हैं, आपके पास यहां पर अप्शन का option होता है, आप चाहते हैं particular जो आपकी add of mobile पर ही दिखाए दे, तो यहां से आप device को select करके, जो mobile है उसकी bit बढ़ा सकते हैं, और जो आपके पास computer है, यहां से आप उसकी bit है, उसको decrease कर सकते हैं, तो उसकी होगा कि आपकी add of mobile device पर ही ज्याद़ शो होगी, मैं उमीद करता हूँ, जीमेल आपको समझ में आया होगा, वीडियो को like कर दीजे, चैनल को subscribe कर लीजे, पैल आइकन को जरूर रिट कीजे ताकि मेरी आने वाली वीडियो का आप मेस ना करें, thank you.